Hey guys welcome back my YouTube channel. दोस्तों, आज हम आपको hole to hole distance formula के बारे में बताने वाले हैं। दोस्तों, एक हमारे पास एक राउंड प्लेट है, उसके अंदर हमें आठ होल करने हैं और हमारा PCD रहेगा
241 मिलीमीटर।
तो दोस्तों, हमें एक होल से लेके दूसरे होल का डिस्टेंस पता करना है कितने मिलीमीटर है। तो बने रहिए दोस्तों मेरे साथ और देखते रहिए। दोस्तों, hole to hole distance formula के लिए हमें एक फार्मूला लगाना पड़ेगा। फार्मूला इस प्रकार है दोस्तों, कोई भी राउंड सर्कल 360 डिग्री में होता है दोस्तों। 360 degree divided number of holes, हमारे होल्स कितने हैं दोस्तों? आठ होल हैं प्लेट के अंदर, डिवाइडेड एट, यानी कि 360 degree divided number of hole. तो दोस्तों 360 डिग्री डिवाइडेड एट करेंगे तो हमारा आ जाएगा दोस्तों 45, 45 डिग्री आ जाएगा दोस्तों। 360 divided eight equal to 45, 45 degree आ गया दोस्तों ये। इसके लिए एक फार्मूला यूज होगा दोस्तों, sine equal to degree by two into PCD, into PCD. तो दोस्तों साइन क्या है हमारा? साइन हमारा दोस्तों 45 है, साइन 45 है दोस्तों। तो फॉर्मूला के हिसाब से बाई टू इंटू, तो दोस्तों PCD हमारी कितनी थी? 241 मिलीमीटर। 241 मिलीमीटर करेंगे दोस्तों, sine equal to डिवाइड करने के बाद दोस्तों ये आ जाएगा हमारा 22.5 into PCD 248 millimetre, 241 millimetre, sorry दोस्तों। उसके बाद दोस्तों हमारा साइन का 22.5 का मान कितना रहेगा दोस्तों, एक बार देख लेते हैं मोबाइल स्क्रीन पर। साइन 22.5 इक्वल कितना रहा दोस्तों, ये हमारा आ गया दोस्तों 0.3826, 0.3826। तो दोस्तों इंटू 241। तो दोस्तों इसको करेंगे एक बार, मोबाइल स्क्रीन पर चलिए दोबारा। Zero point three eight two six into P C D two forty one equal to, ये हमारा आ गया दोस्तों इक्वल टू 92.2। तो दोस्तों हमारा एक होल से दूसरे होल का सेंटर डिस्टेंस रहेगा दोस्तों 92.2 मिलीमीटर। दोस्तों आप किसी भी प्रकार का फ्लेंज प्लेट का PCD hole to hole distance ये फार्मूला लगा के आप निकाल सकते हैं। फार्मूला बहुत ही ईजी है दोस्तों। आप कमेंट करके मेरे को बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। थैंक यू सो मच दोस्तों।